हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Study with Rudra. आज मैं नोबेल प्राइज़ के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको देने वाला हूँ। इसके लिए आपको हमारे इस वीडियो से लगातार जुड़े रहना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नोबेल प्राइज़ एक विश्व का सबसे प्रतिष्ठित एवं सर्वोच्च पुरस्कार है, जो छह क्षेत्रों में दिया जाता है, जिसमें आपका शांति, साहित्य, भौतिक, रसायन, चिकित्सा तथा अर्थशास्त्र से संबंधित वैज्ञानिकों को दिया जाता है, लोगों को, सॉरी, लोगों को दिया जाता है। तो इसकी शुरुआत कैसे हुई उस पर देखते हैं। अल्फ्रेड नोबेल, जिनका जन्म 1833 ईस्वी में स्टॉकहोम, स्वीडन में हुआ। अब स्वीडन के बारे में जानते हैं। स्वीडन एक यूरोपीय देश है। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम, स्वीडन की भाषा स्वीडिश ज़्यादातर लोग बोलते हैं, एवं उसकी मुद्रा स्वीडिश क्रोमा है। ठीक, यह इसलिए बताना जरूरी था क्योंकि यह आपके एक्चुअली ज़्यादातर पेपरों में पूछा भी गया है प्रश्न कि स्वीडन की राजधानी, स्वीडन की मुद्रा, स्वीडन की भाषा क्या है। ठीक, अब चलते हैं अल्फ्रेड नोबेल। यह एक केमिकल इंजीनियर थे, यानी केमिकल वैज्ञानिक भी कह सकते हैं, केमिकल इंजीनियर से जुड़े एक व्यक्ति थे। इनका जन्म 1833 में हुआ। यह स्वीडन निवासी थे। यह रूस गए, रूस के लिए हथियारों से संबंधित बनाने के लिए काम करते थे। काफ़ी धन एकत्रित किया। इन्होंने नाइट्रोग्लिसरीन पर काफ़ी अध्ययन किया। इसकी वजह से उनके कारखाने में, जो उनका विशेष कारखाना था, वहाँ पे आग लगी, विस्फोट हुआ और उनके छोटे भाई की जान चली गई। फिर यह अमेरिका गए। अमेरिका में भी इन्होंने डायनामाइट नामक विस्फोटक का आविष्कार किया, भयानक विस्फोटक का आविष्कार किया और इनका देहांत सैनरेमो इटली में अठारह सौ छियानवे में हुआ। तब इनकी उम्र तिरसठ वर्ष थी।
इनके देहांत के बाद जो उनकी वसीयत थी उसमें देखा गया जो इनका जो इन्होंने नोबेल नोबेल से संबंधित नोबेल प्राइज़ जो था, इन्होंने दानकर्ता के रूप में उन्होंने दान किया अपनी इस वसीयत की पूरी संपत्ति इस पुरस्कार से संबंधित लागू करने को कहा। तो इसको संज्ञान में लेते हुए स्वीडन ने नोबेल फाउंडेशन नामक एक संस्था बनाई। यह 29 जून 1900 में बनी। 29 जून 1900 में बनाई गई। और नोबेल फाउंडेशन स्वीडन में स्थित है। इन पुरस्कारों की घोषणा अक्टूबर में होती है तथा इनका दिया जाता है दिसंबर में। छह क्षेत्रों में दिया जाता है। शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा और अर्थशास्त्र। चूँकि यह पाँच क्षेत्रों में दिया जाता था। उन्नीस सौ अड़सठ से पहले यह पाँच क्षेत्रों में दिया जाता था। शांति, साहित्य, भौतिक, रसायन, चिकित्सा। उन्नीस सौ अड़सठ में इकोनॉमिक के संबंधित पुरस्कार को इसमें जोड़ा गया। यह स्वीडिश बैंक जिसके 300 वर्ष पूरे होते उसके उपलक्ष्य में यह पुरस्कार को इसमें जोड़ा गया। तब से अर्थशास्त्र उन्नीस सौ अड़सठ से इसमें जोड़ दिया तो कुल मिलाकर छह क्षेत्रों में पुरस्कार दिया जाता है। पुरस्कार के रूप में एक स्वर्ण पदक दिया जाता है, डिप्लोमा पत्र दिया जाता है और स्वीडिश नागरिकता भी दी जाती है। उपहार स्वरूप धनराशि में चौदह लाख डॉलर प्रदान किए जाते हैं। अगर एक साथ दो व्यक्तियों को पुरस्कार मिला तो इसको आधी आधी कर दी जाती है। अगर तीन व्यक्तियों को मिला गया तो एक व्यक्ति को आधा, फिर आधे का दो व्यक्तियों को पुरस्कार की धनराशि मिलती है। अर्थशास्त्र पुरस्कार उन्नीस सौ अड़सठ से शुरू हुआ। नोबेल फाउंडेशन 29 जून 1900 में बना, लेकिन पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल पुरस्कार 1901 से शुरू हुआ। 1901 से शुरू हुआ। अल्फ्रेड नोबेल जो वैज्ञानिक थे उन्होंने डायनामाइट का आविष्कार अठारह सौ सड़सठ में किया। इसके लिए वो काफ़ी प्रसिद्ध हुए क्योंकि उस समय युद्ध का क्षेत्र था, शीत युद्ध का माहौल था, उसमें काफ़ी उन्होंने योगदान दिया, इसलिए वो प्रसिद्ध हुए। अब चलते हैं इसके इतिहास के बारे में, जो मुख्य मुख्य पॉइंट हैं उनके बारे में इसमें चर्चा करते हैं। जो पुरस्कार दिए गए मलाला यूसुफजई सबसे कम उम्र की महिला है। महिला या फिर कह सकते सबसे कम उम्र की व्यक्ति हैं जिन्हें नोबेल प्राइज़ मिला। तब उनकी उम्र सत्रह वर्ष थी। उन्हें शांति के लिए पुरस्कार दिया गया। एवं जो सबसे उम्र दराज व्यक्ति हैं, आर्थर एस्किन, जो अमेरिका के निवासी हैं, उनको भौतिकी के क्षेत्र में पुरस्कार दिया गया। उनकी उम्र छियानवे वर्ष है। ये सबसे वृद्ध नोबेल प्राइज प्राप्त करता है। अब देख लेते हैं 1974 में नोबेल प्राइज मरणोपरांत देने के बाद उन्हें बंद कर दिया गया। यानी कि कहने का आशय यह है कि 1974 के बाद कोई भी व्यक्ति मरा अगर उसे नोबेल प्राइज नहीं मिल सकता मरणोपरांत। ठीक, तो इससे पहले मरणोपरांत पाने वाले वैज्ञानिक एरी एक्सेल कार्लफ्लड 1931 में इन्हें मृत मृत इनकी मृत्यु होने के बाद इन्हें नोबेल प्राइज मिला। उसके बाद दो लोगों को मिला है, डेग हैमरशोल्ड, ये संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव थे, इन्हें शांति के लिए पुरस्कार दिया गया 1961 में। उसके बाद 1974 में मरणोपरांत के बाद नोबेल प्राइज देना बंद कर दिया गया। उसके बाद आते हैं चार ऐसे व्यक्ति जिन्हें दो बार नोबेल प्राइज दिया गया। उसमें पहला आता है शीर्ष पर मैडम क्यूरी। मैडम क्यूरी को रेडियो सक्रियता की खोज के लिए 1903 में भौतिकी के लिए नोबेल प्राइज दिया गया। उसके बाद इन्हें शुद्ध रेडियम रसायन के निष्कर्ष में, तब रसायन के क्षेत्र में इन्हें नोबेल प्राइज मिला, मैडम क्यूरी 1911 में। फिर दूसरे आते हैं लिनस पॉलिंग, इन्हें हाइब्रिडिज कक्षीय सिद्धांत रसायन के लिए उन्नीस सौ चौवन में नोबेल पुरस्कार मिला। उसके बाद इन्हें नाभिकीय परीक्षण निषेध संधि, नाभिकीय परीक्षण निषेध संधि के लिए उन्नीस सौ बासठ में शांति का पुरस्कार प्राप्त हुआ, लिनस पॉलिंग। ठीक, उसके बाद आते हैं जॉन बार्डीन, इन्हें ट्रांजिस्टर के आविष्कार के रूप में जाना जाता है जॉन बार्डिन। ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया 1956 में भौतिकी नोबेल प्राइज मिला। फिर अतिचालकता के सिद्धांत पर इन्हें भौतिकी नोबेल प्राइज मिला, जो इन्हें 1972 में मिला। फिर फ्रेडरिक सेंगर, इन्हें इंसुलिन मॉलिक्यूल की संरचना की खोज के लिए उन्नीस सौ अट्ठावन में रसायन पुरस्कार मिला। उसके बाद इन्हें वायरस न्यूक्लियोट्राइड न्यूक्लियोटाराइड सॉरी न्यूक्लियोटाराइड के लिए रसायन नोबेल प्राइज 1980 में प्राप्त हुआ। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण तीन बार नोबेल शांति के लिए नोबेल पुरस्कार International Committee of Red Cross को दिया गया। तीन बार शांति का नोबेल पुरस्कार। और रेड क्रॉस रेड क्रॉस क्या है इसके संबंध में एक वीडियो डालूँगा। उसमें रेड क्रॉस से संबंधित उसकी स्थापना, उसके बारे में क्या उनका सिद्धांत है, उसके बारे में या मैं उनके उद्देश्य के बारे में एक वीडियो डालूँगा। इसके लिए मैं बहुत जल्द ही अब वीडियो लाने वाला हूँ, क्योंकि यह रेड क्रॉस कमेटी इंटरनेशनल जो संस्थान है बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पर्यावरण एनवायरनमेंट एवं किसी भी एग्ज़ाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो तीन बार इन्हें रेड क्रॉस को तीन बार नोबेल प्राइज़ दिया गया। इनमें 1917, 1944, 1963 में इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया। अब आगे चलते हैं। जो अट्ठा 2018 में नोबेल प्राइज़ दिए गए हैं उनके संबंध में जान लेते हैं। Nobel prize 2018 Nobel prize 2018 में जो घोषणा की गई अक्टूबर में, चूँकि नोबेल प्राइज़ की घोषणा अक्टूबर में की जाती है, दिया उन्हें दिसंबर में जाता है, एक साल का गैप रहता है। पहली बार हुआ है कि नोबेल प्राइज़ साहित्य में, लिटरेचर के रूप में सत्तर साल बाद किसी को पुरस्कार की घोषणा, किसी को देने की घोषणा नहीं की गई है। इसका मतलब यह है कि 2018 में साहित्य से संबंधित किसी भी व्यक्ति को नोबेल प्राइज़ नहीं दिया गया है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है पॉइंट। अब देखते हैं भौतिकी के क्षेत्र में, फिजिक्स के क्षेत्र में किसे नोबेल प्राइज़ मिला है और किस लिए मिला है।
आर्थर एक्सकिन अमेरिका के हैं, डोना स्ट्रिकलैंड कनाडा के, गेरार्ड मोरो फ्रांस के। ये भौतिकी के क्षेत्र में लेजर भौतिकी के क्षेत्र में नई तकनीक की खोज के संबंध में, लेजर भौतिकी के नई तकनीक की खोज के क्षेत्र में इन्हें नोबेल प्राइज मिला है, आर्थर डोना मोरो को। ठीक, अगर आप याद नहीं कर पाते हैं तो आर्थर डोना मोरो। ठीक, अब आते हैं चिकित्सा के क्षेत्र में, मेडिसिन। जेम्स पी एलिसन संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका। तासुको होंजी जापान, इनको चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला। वह पुरस्कार पुरस्कार उनके कैंसर सेल्स पर अटैक करने वाले मानव कोशिकाओं की खोज के संबंध में, जो कैंसर सेल्स होती हैं उन पर अटैक करने वाले मानव कोशिकाओं की खोज के क्षेत्र में इन्हें चिकित्सा पुरस्कार दिया गया है। अब आते हैं रसायन केमिस्ट्री के। तो रसायन के क्षेत्र में तीन लोगों को नोबेल पुरस्कार की घोषणा दी गई है। इसमें Francis H Arnold, George P Smith, sir Gregory P Winter को दिया गया है। अर्नोल्ड अमेरिका के हैं, जॉर्ज पी स्मिथ अमेरिका के हैं, sir Gregory P Winter England के निवासी हैं। इन्होंने एंजाइम और एंटीबायोटिक्स को विकसित करने के लिए क्रमिक विकास शक्ति का इस्तेमाल किया। एंजाइम और एंटीबायोटिक्स को विकसित करने के लिए क्रमिक विकास शक्ति का इस्तेमाल किया। इसके लिए इन्हें रसायन का नोबेल पुरस्कार 2018 का दिया गया। अब उसके बाद आते हैं शांति पुरस्कार, यानी पीस का नोबेल प्राइज किसे मिला? तो यह डेनिस मुकवेज जो कांगो के निवासी हैं और नादिया मुराद इराक की, उन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया। यह पुरस्कार यौन हिंसा को युद्ध के हथियार के रूप में इस्तेमाल करने के विरुद्ध में दिया गया। फिर से फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, यौन हिंसा के युद्ध के क्षेत्र में इस्तेमाल करने के विरुद्ध के प्रयास में इनका किया गया है। नादिया मुराद इराक की हैं, डेनिस मुकवेज कांगो के रहने वाले। ये वो क्षेत्र हैं जहाँ पे आतंकवादी गतिविधियाँ ज़्यादा होती हैं और उसमें जो अहिंसा रूपी तथ्य होते हैं उनके विरोध में इन्होंने किया, तो उसके क्षेत्र में इन्हें दिया गया है। आपका पांचवा पुरस्कार अर्थशास्त्र से है, इकोनॉमिक नोबेल प्राइज़। उसके लिए William D Nordhaus, Paul M Romer, जो संयुक्त राष्ट्र संघ के रहने वाले हैं। तो इनको इकोनॉमिक ग्रोथ पर रिसर्च के लिए नोबेल प्राइज़ मिला है। और विलियम डी नॉर्थहाउस को क्लाइमेट चेंज इकोनॉमिक का पिता भी कहा जाता है। और छठा पुरस्कार साहित्य जो इस बार नहीं दिया गया है, यह पहली बार सत्तर साल के इतिहास में है कि पहली बार साहित्य का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया। मैं आपको नोबेल प्राइज़ के अगले पार्ट में भारत में कितने लोग थे जिन्होंने नोबेल प्राइज़ जीता और किस लिए किस क्षेत्र में जीता, उनसे संबंधित मैं इसके पार्ट टू में वीडियो बनाऊंगा। उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कैसा लगा वीडियो। फिर मैं बहुत जल्द अगले वीडियो के साथ मिलूंगा। उसके लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, जिसमें जब मेरा वीडियो आए तो आपके स्क्रीन पर नोटिफिकेशन आ जाए। जय हिंद, जय भारत। बहुत जल्द मिलते हैं।